So let's continue our topic, let's continue the chapter chapter number one, resources and development, जैसे की हमने हमारे last question में हमारे importance के बारे में हमने discuss किया कि resources को plan करना important क्यूं है, किसी भी चीजों को plan करने के लिए हम क्यूं अपनारा planning जो होता है वो हमारे लिए इतना important क्यूं होता है, vital क्यूं होता है, ठीक ही चीजी हमने देखा, अब हमारे resources conservation पे conservation in the sense कि आप आपके resources को waste ना करने के लिए आप क्या करोगे, उसे conserve करोगे, ठीक है, because क्या हो रहा है कि आज हमारे country में resources plenty of available है, but ऐसे नहीं होगा कि आने वाले हर वक्त पर हमारे यहां पर resources plenty of available हो, ठीक है, ठीक है क्या होगा कि जैसे-जैसे resources खतम होते जाएंगे, ठीक है व sources को conserve करना पड़ेगा, ठीक है, जैसे for example, अगर मैं हमारे इंडिया की बात करता हूँ, so India is reaching each and every sources, for example, water level, ठीक है, पानी की हमारे country में problems नहीं है, क्यों, because of the rainfall, ठीक है, जितने भी हमारे water bodies है, ठीक है, ठीक है, यानि की बरसात होती है, ठीक है, बारिश आती है, ठीक है, बार अबर के duration में, वो क्या हो जाते है, seasonal in nature होने के वज़े से वो वापस से fed on हो जाते है, ठीक है, तो यह चीजे होती है, बड़ अगर हम यही अगर हम चाइना की बात करते हैं, ठीक है, ठीक है, तो चाइना में water की scarcity काफी जाए है, ठीक है, आप यकीन नहीं मानूगे, कि इनके यहाँ पर wine इतना cheaper rate में मिलता है, जितना हमारे यहाँ पर bottle मिलता है, 20 रुपीज, 30 रुपीज, 40 रुपीज, ऐसा, ठीक है, बड़ अगर आप चाइना में water का bottle खरीते जाओगे, इक विल कॉस्ट यू अराउंड 300-400 फोर वन लिटर, ठीक है, यह ऐसा होता इसलिए ह है, because, वहाँ पर water की scarcity कापी जादा है, जिक है, scarcity होने के वज़े से, वहाँ पर government ने क्या किया है, चीजों पर tax लगा दी, government किसी को बोलेगा नहीं, कि यह चीजे कम use करो, government क्या करेगा, taxes उसके पर सबसे जादा apply करेगा, जिसके विसे क्या होगा, MRP का cost बढ़ जाएगा, और आप कुछ चीजों को use करने के लिए कपी कम करो, ठीके, even आप वहाँ का water अगर भीयोगे भी, अगर आप 300-400 पैसे अगर लगाते भी हो, और अगर आप पानी खरिदते भी हो, और वहाँ पानी पीते भी हो, तो आपको आप यह सोच रहे हो, कि चलो 300-400 रुपे गए, ब आपको इंडिया में available है, इसलिए का आजाता है कि हमें resources को conserve करना चाहिए, क्यों conserve करना चाहिए, because आज resources plenty of available है, but आने वाले future में resources available नहीं होगा, आने वाले वक्त पर एक ऐसा वक्त आएगा, जहां पर resources के लिए हमें भी ऐसे ही taxes बढ़ाने पड़ेंगे, हमें भी इस चिज यूपिलाइज़िशन जो है उसका proper करो, उसको wastage मत करो, जहां नाने के लिए एक बालटी पानी लगती है, तो एक ही बालटी पानी लाओ, इक मेरा बोलने का मतलब क्या है, कि जहां पर पानी पिने के लिए अगर आप थरस्टी हो, अगर आप थरस्टी हो, तो आप आप आ करना करना के हैं, आपको ये सारी चीज़ेगे, करना स्टार्ट करना है तो कोई करता है तो कोई बोलेगा नहीं मुझे जो रीक कर रहा है उसका आवज कि लिए भी आरा चाहिए देखो मैं मेरे क्लास में बता देता हूं की जब मैं क्लास में पढ़ाता हूं तो certain मेरे गाइडलाइन होते हैं मैं जब पढ़ाता हूं तो मुझे मेरे डंग से पढ़ाता हूं अगर आप आवस करोगे अगर आपको नहीं लेक्टर बैठना है तो मैंने कोई भी इंडिविजन पसंद्वेसर गोला गी है कि आप हाथ पैर मैंने किसी के बांदे ली है कि ब जब मैं अच्छी से रहता हूं आपके साथ मैं चाहता हूं कि मैं आपके साथ friendly रहूं कि मैं चाहता हूं कि मैं आपका 10 standard के शिलाव बहुत अच्छी से भसके खेलते कंवीब करें तो वैसे जाने जो अच्छी से कि अगर आप लोग अगर कुछ problem create करोगे तो फिर मैं problem create करने लगूँगा तो वह जादा हूं कि आप जैसे भीएप करोगे तो मेरा तो एक ही pattern है आपके parents को बुला कर आपको वही चीज़े भीएप करने हूं कि और आपके parents के साथ बराबर है और मैं ऐसे नहीं मालूँगा मैं parents से सामने मालूँगा तो यह भी चीज़े भीएप तो please यह properly जब पढ़ रहे हो तो फूरा concentration यहां डालो जैसे कि मैंने last lecture में बोला कि मैं इसी geography पढ़ाने के लिए नहीं पढ़ाता हूं मैं बच्चों से करवाने के लिए पढ़ा पढ़ाना और करवाने के लिए कर तो मुझे क्या ज़र्वति की वापस सब्सक्राइब करना है अगर आप resources को आपके future generation के लिए अगर आप store करते हो save करते हो आपके next generation के लिए सोचते हो तो वो आपका हो जाता है resources conservation then it is necessary because अब यह जरूरी क्यों है तो क्यों जरूरी क्यों है पढ़ो many resources are non-renewable and exhaustible if we conserve them we can use them for a longer period of time तो जब कुछ resources ऐसे होते हैं जो renewable होते हैं और जो non-renewable भी होते हैं exhaustible भी होते हैं आप लोगों ने classification of resources में पढ़ा तो जब कुछ resources याने की fuels है minerals है kerosene है यह सारे ऐसी चीज़े हैं जो आप renew नहीं कर सकते fossil fuels renew नहीं कर सकते हैं because it takes certain times to create तो ऐसे resources अगर आप properly utilize नहीं करोगे तो क्या होगा यह आपको आने वाले जनेरेशन के लिए क्या ऐसी की हो जाएगी आने वाले जनेरेशन में इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा problem create होगे अगर आप conservation करोगे resources को तो यह आपके लिए helpful कैसा है यह आपकी economic progress को रोकेगा नहीं एकनॉमिक जो होगी आपकी वो उस particular level पे आपको effect पड़ेगा नहीं country की economy होगी वो जैसे smooth चल रही है वैसे आने वाले सालों में भी smooth चलेगा clear हो रहा है सबको ठीके देन आगे क्या बोला है resources conservation help us to protect the environment resources conservation environment को protect करने के लिए काम आएगा ठीके जैसे कुछ people friendly goods popular use कर सकते हो ठीके कुछ resources ना use करके जो harmful ना हो environment के लिए ठीके तो यह अगर आप resources conserve करोगे तो आपके environment के लिए क्या है five day month रहेगा तो यह था हमारा क्या resources conservation अब यहाँ पर spelling error है तो नेगलेक करो उसको बिकाज यह slide share पे लिए गए लिखे गए है तो यह students के तुरू बनाए गए है और इनकी मेहनत इतनी जाजा है कि इन्हों ने इतना अच्छे presentations बनाए हैं तो कही न कहीं problems create हो जाते हैं आपसे mistakes होते हैं तो मैं बता देता हूँ कि यह गांदी जी है गांदी जी जागिया ठीक है first according to Gandhiji there is a enough for everybody's need and not for anybody's greed please make proper concentration over here because this is very important these questions ठीक है बोड आप लोगो questions उचे जा सकते हैं they might be asked you to justify the statement ठीक है जहाँ पर अपको क्या करना पड़ेगा justification देना पड़ेगा कि यह चीजे क्या बताने की कुशिश की तो यहां पर क्या बोला है there is enough for everybody हमारे country में लोगों के लिए enough है चीजे है सारी चीजे available है बट वो उनके needs को fulfill करने के लिए है किसको fulfill करने के लिए needs needs को ना कि उनके griefs को fulfill करने के लिए griefs in the sense लालज और जैसे कि आप सभी जानते हो कि लालज क्या है लालज भूरी बला है अगर आप greed के लिए अगर आप करोगे तो उसके लिए हमारे पास resources आने वाले वक्त में कम पढ़ जाएंगे हमारे country में resources बहुत available है तो लोगों को यह बताना बहुत जरूरी है कि भाई हमारे country में resources है yes it's available ठीके बट कैसे वो needs को fulfill करने के लिए है अगर आपके needs fulfill होते हैं तो आप right हो बड़ अगर आप उसको आपके griefness के लिए अगर use करोगे ठीके उसके साथ अगर आप politics के लोगे उसके साथ अगर आप misuse करोगे तो वो resources का आप utilization proper कर रहे नहीं हो समझा clear हो गया पक्का okay then आगे क्या बुला है greedy and selfish individuals and exploitative nature of modern technology are the root cause for resources depletions resources deplet हो रहे हैं खतम हो रहे हैं इनके पीछे के reasons क्या है इनके पीछे के reasons और सीव ऐसे लोग है जो लालज करते हैं ठीके और resources को properly use नहीं करते हैं ठीके इसके पैसे से आज क्या हो रहा है resources वक्त के साथ खतम होगा जा रहा है then he was against mass production and wanted to replace it with production by masses Gandhiji की सोच ये थी कि mass production मत करो ठीके masses के ले production करो यानि की सबसे पहले लोगों की demand समझो if people are demanding for pencil you produce only pencil ठीके अगर आपको pencil produce करने बोला है तो pencil produce करो ना अगर demand pencil किये तो eraser भी produce करो अगर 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 आपको काजू कत्ली पसंद है तो काजू कत्ली खाओ पराबर तो उसके बदले कुछ और produce मत करो समझ में आ रहा है जो चीज़े आपको पसंद है जो चीज़े को demand है उस demand को और जितना demand है उतना ही produce करो उससे जादा produce मत करो विकोज अगें वो क्या हो जाएगा waste cage लोग 100 है टेके 100 बैक्स हो यह बद मैंने 150 किया तो 50 बैक्स को मैं क्या करता है अचाँ डालू समझा रहा है तो वो 50 बैक्स को क्या करूँगा इस प्रिषे ना है जोगे आपके इस अप्रेशन रिसोर्स के पाटिकिलर पारा में दिया तो एकिए स्टॉप इस पर डालू पर फीर जोंगे रहे हैं